हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको फ्रोटी बनाने जा रही हो जिस मैंगो से बनाने जा रही हो फ्रेंट्स यह है मैंगो और इसे हम छिल लेते हैं छिल के इसको गुटली अलग कर लेते हैं और गुदा अलग इसे पतले-पतले छिलका-छिल लेंगे, उसके बाद इसका गुदा लेकाएंगे, देखिए एक बड़ा सा है, यह हाफ केजी तक है, और इसको बस पतले-पतले ऐसे ही स्लाइस में काट लेंगे, अब यह निकल चुका है, एक गुठली स्क्वालक कर लेते हैं, इसको बोदा है, यह देखिए, इसको मैं ग्राइंडर में डालके, बड़िया सब पीस लेती हूं सबसे पहले, इसमें एक कप चिनी, और यह जो आम हमने लिया है, यह खट्टी मिठी होने चाहिए, एक दम मिठी वाली भी नहीं है, जैसे दसेरी बगार ना हो, और यह जो है, खट्टी मिठी वाली आम होने चाहिए, बड़े आम होना चाहिए, और एक कप हमने चिनी डाल दिया, और यह हम ठंड़ाई डालेंगे जो की बदाम, पिसता, इलाइची है, पिसा हुआ और सौंप के पौडर है, तो यह अगर मार्केट में मिल जाता तो बेटर है, अदर्वाइस आप घर में भी बना सकते हो, यह हम तीन चम्मत, बड़े चम्मत डाल देंगे, यह भी ठंड़ाई बहु अब इसमें हम पानी मिक्स करेंगे, क्योंकि बीना पानी मिक्स करें प्रोटी बनेगा कैसे है, क्योंकि अल्रड़ी सब कुछ मिल चुका है इसमें, अब इसमें पतला करेंगे, इसे अच्छे तरीक से मिक्स करेंगे, और मिक्स करने के बाद फिर इसको छानना है, बीना छा चाल लेते हैं इसे, तो लेए फिर्स चाल लेते हैं, यानि कि बहुत गढ़ा है, अभी इसमें और पानी मिक्स करना है, अभी थोड़ा सा और पानी मिक्स कर देते हैं पैर्स, और इसमें भी थोड़ा मिक्स कर देखें, अलग से निकाल करके यानि कि कई बोटल, बड़ा बोटल में भरके आप रख सकते हो फ्रेज में रखें, हाँ, अगर आपको ज़्यादा दिन रखना है तो इसे पका सकते हो अगर एक हपता के अंदर पील लेना है, तो अब इसी तरह बना के फ्रेज में रख दीजिए हो तो फ्रेज तुरन तुरन सर्व करना है, बोटल में दो-दो बर्व डाल दे अब बस आपका फ्रोटी तयार है, चाहे में मान आये तब आप तयार कर सकते हो बच्चे स्कूल से जब आते हैं, खाने को मन नहीं होता है, आदा गंटा बैटने के बाद इस तरह के से हेल्थ ड्रिंग दे, घर में ही फ्रोटी बनाएं, मार्केट के फ्रोटी पतने कैसा चीनी रहता है, कपका रहता है, वो नुकसान भी करता है, लेकिन आप इसमें मिश बच्चो को दे, बच्चो को बहुत मन पसंद दिदा, फ्रोटी है ता यार फ्रेंड्स, इस तरीके से लिमका के बाटल हो, छोटे छोटे बाटल हो, बच्चो को बहुत अच्छा लगता है, छोटे बाटल में पीने के लिए, तो ये तो फाइवर को होता है, प्लास्टिक तो है नहीं यह नुखसान नहीं करता बस एक बाग का ध्यान दे मार्केट में जो धूब में रख रहता है थूब का बाटल में नहीं लेना है अगर वो फ्रीज में छाय में रख को है तभी आप वह लिंगा या healthिंग पहली बात तो मारकेट का पीना भी नहीं चाहिए लेकिन आप इस तरह के से करके रख सकते हैं आया फिर मैंगी के बॉटल हूँ उसमें भी आप बना के रख सकते हैं चली फ्रेंस आपको बता देते हैं इसमें भी डाल से मैं रख लेती हूँ और हेल्थ ड्रिंक है तेयार और ठंडा ठंडा कुल-कुल एंजॉय करें इस तरीके से बॉटल में भर देते हैं तो फ्रेंस एंजॉय करें इसी तरीके से घर में फ्रोटी बनाके यह मैंगो फ्रोटी है और बिल्कुल एज़ी है बनाना भी और हेल्दी भी है और आपके पास मैगी के बॉटल हो तो इसमें भी आप भरके रख लेजे देखिए healthy drinks आपको बताते रहूं so thank you for watching